Camp. Hello everyone and welcome to English Learning Camp. आज हम पढ़ने लगे हैं english के कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स के बारे में। english में कुछ वर्ड्स तो ऐसे के होते हैं जिनके स्पेलिंग डिफरेंट होते हैं, मीनिंग डिफरेंट होता है, लेकिन बोलने में वो बिल्कुल एक जैसे होते हैं। कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके स्पेलिंग भी डिफरेंट होते हैं, बोलने में भी डिफरेंट है। हमने ये समझ नहीं आ रही होती कि इनमें डिफरेंस क्या बनता है। मिलते जुलते से वर्ड होते हैं, उनका मीनिंग भी मिलता जुलता सही होता है। तो आज हम कुछ english के ऐसे ही वर्ड्स के बारे में पढ़ने लगे हैं और जो इस तरह के वर्ड्स होते हैं ये किसी भी कंपेटिटिव एग्जाम में लाजमी दिए जाते हैं। तो हमारे लिए इनके मीनिंग जानना, इनके प्रोनाउंसिएशन जानना, इनका डिफरेंस जानना बहुत ज़रूरी है। वीडियो की जानी बढ़ते हैं, लेट्स स्टार्ट। अब यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है Berth. एक Berth है B E R T H, एक Berth है B I R T H. अब देख लें, बोलने में ये दोनों सेम आ रहे हैं, Berth ही आ रहे हैं, स्पेलिंग दोनों के डिफरेंट है, मीनिंग दोनों का डिफरेंट होगा। I reserved a berth in express train. Reserved कहते हैं, एक तो ट्रेन में नीचे सीट्स होती हैं जहाँ पे हम बैठते हैं, एक उसके ऊपर वाला हिस्सा होता है जहाँ पे जाके लेटा जा सकता है, तो उसको Berth कहते हैं। I reserved a berth in express train, यानी मैंने एक्सप्रेस ट्रेन में एक Berth रिजर्व कराया, यानी बुक कराया। रिजर्व्ड यहाँ पे बुक करने के मीनिंग में आ रहा है। एक Berth है पैदाइश। What is your date of birth, आपकी पैदाइश की डेट क्या, यानी आप कब पैदा हुए। तो बोलने में दोनों सेम आ रहे हैं, स्पेलिंग डिफरेंट है, मीनिंग टोटली डिफरेंट है। अब नीचे वाला वर्ड है Cool और Cold. अब देखिए इनके स्पेलिंग भी डिफरेंट है, बोलने में भी डिफरेंट है, लेकिन Cool और Cold में हमें कंफ्यूजन आती है कि इनमें फ़र्क क्या बनता है। बेसिकली तो दोनों का मतलब ठंडा ही होता है ना। Cool में भी ठंड की बात की जा रही है, Cold में भी ठंडी चीज़ की बात की जा रही है, मौसम की या किसी भी चीज़ की। लेकिन Cool का मतलब होता है मुनासिब ठंडा, वो ठंडा जो आपको बुरा नहीं लग रहा है, हल्का सा जिसको जो आपको अच्छा महसूस हो रहा है, जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। Cold कहते हैं ऐसी ठंड को जिस जो आपको अच्छी नहीं लग रही, जो बहुत ज़्यादा है। अब अगर हम कहें Cool breeze is blowing, तो इसका मतलब है ठंडी हवा चल रही है, यानी उतनी नॉर्मल ठंडी हवा जो आपको अच्छी महसूस हो रही है, आपको उसमें मज़ा आ रहा है। लेकिन अगर हम इस sentence को इस तरह कहते हैं Cold breeze is blowing, तो इसका मतलब है बहुत शदीद वाली ठंडी हवा चल रही है जो हमें अच्छी नहीं लग रही है। तो Cool और Cold में ये बेसिकली डिफरेंस होता है कि Cool वो चीज़ होती है जो आपको अच्छी महसूस हो रही होती है, आप उसमें कंफर्टेबल हैं। Cold होता है ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा होना, जिसमें आप कंफर्टेबल नहीं हैं। अगर हम यूँ कहें it is cold outside, तो इसका मतलब है बाहर बहुत शदीद सर्दी है जो कि हमें ज़रूरत से ज़्यादा है, ज़रूरत से ज़्यादा ठंड है, उतनी ठंड है जो हमें अच्छी महसूस नहीं हो रही है। तो I hope आपको इन दोनों में अच्छे से डिफरेंस क्लियर हो गया।
नेक्स्ट वर्ड है Alter. एक Alter ई वाला है, एक Alter ए वाला है। जो ई वाला Alter है इसका मतलब होता है तब्दील करना। जैसे we should not force her to alter her mind, हमें उससे अपना माइंड चेंज करने के लिए फोर्स नहीं करना चाहिए, जहन बदलने के लिए। अब दूसरा वाला Alter जो ए से स्टार्ट हो रहा है, ये उस जगह कहते हैं जहाँ पे जानवरों को ज़िबा किया जाता है। People brought the animals to the altar, लोग जानवरों को कुर्बान गाह में लेके आए, उस जगह पे यानी लेके आए जहाँ पे इन्हें ज़िबा किया जाता है। तो बोलने में तो दोनों एक जैसे आ रहे हैं, लेकिन मीनिंग वाइज दोनों बिल्कुल डिफरेंट हैं, स्पेलिंग भी बिल्कुल डिफरेंट आ रहे हैं। Marry, A double R Y वाला जो Merry है इसका मीनिंग होता है शादी करना। जैसे Ali is going to marry Saba, Ali Saba से शादी करने वाला है। लेकिन M E double R Y वाले Merry का मतलब होता है खुशी की, चीयरफुल सी, लाइवली, जिंदा दिली की, जिस तरह मिसाल देनी हो। अब जो Rein स्टार्ट हो रहा है आर ई I N से, इसका मतलब होता है लगाम, जिस तरह घोड़े की लगाम जिसको पकड़ के उसको खींचा जाता है और वो रुक जाता है। The horseman pulled the rein of the horse, यानी घुड़सवार ने घोड़े की लगामें खींची। अब आर ए I N वाले Rein का मतलब होता है बारिश। बोलने में दोनों सेम है, स्पेलिंग भी डिफरेंट है, मीनिंग भी डिफरेंट है। It has been raining since afternoon, यानी आफ्टरनून से दोपहर से बारिश हो रही है। बोलने में दोनों सेम आ रहे हैं लेकिन मीनिंग दोनों के डिफरेंट है। इसके बाद है pore, P O R E pore और P O U R pour. जो pore है P O R E pore, इसका मतलब होता है मसाम। There are many pores in our body, हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे मसाम हैं। और जो P O you are वाला pore है इसका मतलब होता है डालना है। Please pour some tea in the cup, मेहरबानी करके थोड़ी सी चाय कप में डालें। तो एक pore कहते हैं जो हमारी बॉडी के ऊपर मसाम होते हैं उन्हें, दूसरा pore P O you are वाला pore कहते हैं डालने को, यानी चाय कप में डालने। I hope आपको इनका दोनों का मीनिंग अच्छे से क्लियर हो गया। आर ई I N वाला Rein घोड़े की लगाम को कहते हैं, R A I N rain बारिश को कहते हैं, P O R E pore मसाम को कहते हैं और P O you are pour का मतलब होता है डालना। इसके बाद है Populous और Popular. अब देखें Populous और Popular, हमें एकदम जब हम इसे बोलते हैं तो ऐसा फील होता है ना कि तकरीबन मिलते जुलते ही वर्ड है, लेकिन ये मिलते जुलते वर्ड नहीं है, बिल्कुल डिफरेंट है। Populous का बिल्कुल अलग मीनिंग है और Popular का बिल्कुल अलग मीनिंग है, ये एक जैसे ही नहीं है। हालांकि इनमें थोड़ी सी सिमिलैरिटी हमें ज़रूर फील हो रही होगी। China is a populous country, populous का मतलब होता है बहुत आबादी वाली, यानी चाइना की आबादी बहुत ज़्यादा है।
अब Popular का मतलब होता है मशहूर। Sehar is popular among her friends. Sehar अपने दोस्तों में बहुत मशहूर है। तो शायद हमें ये देखने में एक जैसे लग रहे हैं या हमें यूँ लगता है कि इनका meaning भी सेम है, लेकिन इनका मतलब बिल्कुल मुख्तलिफ है। Populous आबादी वाले ज़्यादा, Popular मशहूर। इसके बाद है Eligible, illegible। अब बोलने में दोनों तकरीबन एक जैसे ही हैं। जो Eligible स्टार्ट हो रहा है ई से, उसका मतलब होता है काबिल होना। अब अगर कोई इंसान मेरिट पे पूरा उतर रहा है तो हम कह सकते हैं he is eligible for this post. उसकी क्वालिफिकेशन भी पूरी है, उसका एक्सपीरियंस भी पूरा है, इसका मतलब है वो इसके काबिल है, Eligible है। जो मेरिट था, जो क्राइटेरिया था इस जॉब का, वो उसको पूरा कर रहा है। He is eligible for this post, वो इस पोस्ट के लिए काबिल है। अब Illegible जो आई से स्टार्ट होता है, इसका मतलब होता है बहुत मुश्किल होना कि वो पढ़ी जा सके। Salma's handwriting is illegible, यानी सलमा की हैंड राइटिंग बहुत मुश्किल से पढ़ी जाती है या बहुत मुश्किल है उसकी हैंड राइटिंग पढ़ना। Populous ज़्यादा आबादी वाला, Popular जो मशहूर हो, Eligible किसी पोस्ट के काबिल होना, और जो Illegible आई से स्टार्ट होता है इसका मतलब होता है वो वाली राइटिंग जो कि बहुत मुश्किल हो पढ़ना। इस अब फर्स्ट दिया हुआ है Dye, मरना। दूसरे डाई का मतलब है कलर करना, शर्ट को कलर करना जिसको हम कहते हैं। Heroes never die, hero कभी भी नहीं मरते हैं। दूसरे डाई वाई वाले का मतलब है please dye my shirt, मेहरबानी करके मेरी शर्ट को कलर करें। तो बोलने में दोनों एक जैसे हैं, स्पेलिंग भी डिफरेंट है, meaning भी डिफरेंट है। इसके बाद है Dose, D O S C dose या D O Z E doze. बोलने में दोनों एक जैसे आ रहे हैं, स्पेलिंग भी डिफरेंट है, तो लाजमी मतलब meaning भी डिफरेंट होगा। जो Dose स्टार्ट हो रहा है ऐसे, उसका मतलब होता है मेडिसिन, मेडिसिन की Dose लेना। Have you taken one dose of medicine, क्या मेडिसिन की एक Dose ले चुके हैं। अब वो Dose जिसमें जी आ रहा है, इसका मतलब होता है नींद की हालत में होना, ऊँघना, सोना। It is not right to say that I doze in the class, ये कहना दुरुस्त नहीं है कि मैं क्लास में ऊँघती हूँ, यानी ये कहना दुरुस्त नहीं है कि मैं क्लास में सोती हूँ। तो डाई एक मरना, दूसरा कलर करना, डाई वाई वाला। Dose एक Dose ऐसे जो आ रहा है वो मेडिसिन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो जी वाला Dose है उसका मतलब होता है ऊँघना। I hope आपको इनमें डिफरेंस अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इनको अच्छे से meaning समझ के याद करें, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन पेपर में लाजमी आते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, subscribe करें। Thank you.